Good morning to all of you. 11th class के लिए अपना अब लेक्चर जो है लास्ट पड़ाव पर चल रहा है। अब हम लोग देखेंगे इसमें Computerized Accounting System के बारे में जो चैप्टर है उसके थोड़े से बेसिक कॉन्सेप्ट को आज डिस्कस करने का कोशिश करेंगे। तो चलिए इसके थ्योरी नोट्स पे आपको लेके चलते हैं, जहाँ से हम लोग Computerized Accounting System के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज हासिल करेंगे। देखिए, ऑल्दो जैसे पहले ही मैंने डिस्कस किया हुआ है कि ये जो चैप्टर है ये बिल्कुल प्रैक्टिकल बेस्ड चैप्टर है। <clears throat> इसमें बिना प्रैक्टिस किए हुए बहुत सारी बातें समझ में नहीं आएगी और प्रैक्टिस करने में भी थोड़ा सा टाइम लगाना पड़ेगा, बिकॉज किसी भी एप्लीकेशंस को अगर आपको सीखना है तो उसमें थोड़ा सा टाइम इन्वॉल्व लगाना पड़ेगा। तो अभी हम इस चैप्टर में, इस चैप्टर का दो कैटेगराइजेशन है। एक में आपको Computerized Accounting System के बारे में थ्योरेटिकल नॉलेज की गई है और उसके नेक्स्ट ऑन जो चैप्टर आपको दिया हुआ है उसमें दिया हुआ है कि आपको <clears throat> अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर जो डिफरेंट अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर मार्केट में अवेलेबल है, अनगिनत है, उसमें से मोस्ट पॉपुलर जो सॉफ्टवेयर है वो टैली अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है। उसके कुछ स्क्रीनशॉट्स को शेयर करके आपको बताया गया है कि how can we entered into Tally accounting software. तो सब, सबसे पहले आज का दिन हम लगाते हैं जो थ्योरी नोट्स है Computerized Accounting System पे, राइट। तो Computerized Accounting System के नाम से आपके बुक में चैप्टर होगा, <clears throat> उसके बेसिक चीजों को आज समझने का कोशिश करते हैं। अगर आप ध्यान से देखो Computerized Accounting System में होने क्या वाला है। देखिए, अभी तक आपने जो अकाउंटिंग सिस्टम किया था वही सारा काम कंप्यूटर में लिखना है, वही अकाउंटिंग होगा कंप्यूटराइज, राइट। अगर हम बात करें हमारा अकाउंटिंग का सिस्टम क्या था, अगर हम बात करें अकाउंटिंग सिस्टम की तो हम डबल एंट्री सिस्टम पे काम कर रहे थे। डबल एंट्री सिस्टम पे हमने काम किया, उसको क्या किया हमने, अकाउंट्स को क्लासिफाई किया दो पार्ट में, राइट। उसको आइडेंटिफाई किया बेसिकली तीन पार्ट में। कुछ अकाउंट्स को हमने कैटेगराइज किया रियल अकाउंट में, कुछ को नॉमिनल में और कुछ को पर्सनल में। देयर आफ्टर हमने इन सारे को क्या किया, जर्नल एंट्री में पोस्टिंग किया, सॉरी जनरलाइज किया। फिर जर्नल बनाने के बाद हमने इसको लेजर में पोस्टिंग किया, फिर लेजर का बैलेंसिंग किया, फिर हमने क्या किया, ट्रायल बैलेंस बना दिया, फिर उसके बाद हमने फाइनल अकाउंट बनाया। फाइनल अकाउंट आपने जब बनाया तो फाइनल अकाउंट में क्या-क्या बनाया, आपने ट्रेडिंग बनाया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया और बैलेंस शीट बनाया, यही बनाया।
अब Computerized Accounting System में क्या हो रहा है कि ये सारे जो काम अभी आप रजिस्टर पे मैनुअली कर रहे थे, क्या कर रहे थे, रजिस्टर पे आप मैनुअली कर रहे थे, उसको एप्लीकेशन बेस बना के लैपटॉप कंप्यूटर में डालने की कोशिश की गई, लैपटॉप कंप्यूटर में डालने की कोशिश की गई। इससे क्या फायदा होगा? इसके फायदे बहुत हैं। आप देखो ना कि जितने सारे भी कंप्यूटर बेस्ड एप्लीकेशन हैं उससे क्या फायदा होता है। आप सोच के देखिए, अगर मैं आपको बोलता हूं कि आप रजिस्टर पे एक पेज लिखो तो लिखने में 10 मिनट टाइम लगेगा। फिर मैं बोलता हूं इसका कॉपी करो, तो क्या करोगे आप, फिर से आप लिखोगे तो टाइम लगेगा। अगर हम कंप्यूटर की बात करें तो सिंपल सा जो आपने टाइप कर लिया, अगर उसको कॉपी करना है तो सिंपल सा दो की दबाना है, कंट्रोल सी कंट्रोल we, आपका कॉपी से पेस्ट हो जाएगा। होता है कि नहीं होता है? तो ये सारा फायदा है आपको किसमें, Computerized Accounting या कंप्यूटर बेस कोई भी काम करने में। तो हम अकाउंटेंट हैं या Accountancy के बंदे हैं तो हम Accountancy से रिलेटेड बात करेंगे कि कंप्यूटर तो क्या है कि वो सारे दुनिया जहान के काम करता है। अब स्टूडियो वाला उस पर फोटो बनाता है, है ना, पेंट वाला उस पर पेंट का कॉन्फ़िगरेशन करता है। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अकाउंट से रिलेटेड काम करते हैं। तो इसके थ्योरेटिकल पार्ट्स को, मतलब कंप्यूटर क्या करेगा, कंप्यूटर सबसे बड़ा काम तो ये करेगा ह्यूमन एफर्ट्स को कम करेगा, है ना, हमारा जो मेहनत है वो काम करेगा, कम करेगा, राइट। चलिए, तो इसी सिलसिले में जो कुछ थ्योरी इसमें दिया हुआ है उसको हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले इस चैप्टर का नाम क्या है, तो चैप्टर का नाम आप ध्यान से देख लीजिएगा, आपके बुक में अवेलेबल होगा, Computerized Accounting System. क्या नाम है, just a second hold down, Computerized Accounting System. Computerized Accounting System जो है आपके बुक में अवेलेबल है। इसका नाम, सबसे पहले नाम हमने क्या देखा, कंप्यूटराइज, यानी मतलब ऐसा अकाउंटिंग सिस्टम जो अब रजिस्टर पे नहीं हो रहा है, कहां पे हो रहा है, कंप्यूटर, राइट। अब इसके फायदे नुकसान जब तक नहीं देखोगे तब तक बात नहीं चलेगा। देखिए कहता है डिफाइंड Computerized Accounting System. आप बताओ Computerized Accounting System है क्या, और इसको distinguish between a manual and computerized accounting system. कैसे ये मैनुअल अकाउंटिंग सिस्टम और Computerized Accounting System से ये अलग है। वन सेकंड मैं कंफर्मेशन चाहता हूं, क्या आप सबको स्क्रीन दिख रहा है? यस और नो? स्क्रीन दिख रहा है? साउंड प्रॉपर आ रहा है? वीडियो प्रॉपर आ रहा है?
Yes sir.
ठीक है। कह रहा है a computerized accounting system is that accounting information system that helps in processing the financial transaction and events as per generally accepted principle. एक प्रिंसिपल बना हुआ है GAPP, जी ए ए पी, उसके ऊपर वो खरा उतरता हो। देखो ये कुछ काम करता नहीं है कंप्यूटर। जैसे हम लोग जब फ़र्स्ट लेक्चर हम लोग पढ़ रहे थे, इनपुट आउटपुट आपको कराया था, अगर थोड़ा सा ध्यान हो उस चित्र को हम फिर से आपको दिखाना चाहते हैं। क्या कह रहा था, अगर आपको ये है गेहूँ की बोरी, वीट है, है ना, और इसको क्या कन्वर्ट करना है आटा में, तो हम क्या करते थे, इस गेहूँ की बोरी को कहाँ पे लेके जाते थे, आटा चक्की मिल में <clears throat> लेके जाएँगे। क्या करेंगे, आटा चक्की वाले भैया को हम आटा गेहूँ देंगे और वो क्या करेगा, एक बड़ा सा मशीन लगा हुआ है, इसमें लाइट वाइट लगा हुआ है, चक्की इसमें लगा हुआ है, और इसको पीस पीस के क्या करता है, ये इधर से आटा निकाल देता है। तो अकाउंटिंग सिस्टम भी क्या होता है, आपको रॉ डाटा दिया गया, आपको ट्रांजेक्शन्स दिए गए कि देखिए सर गुड्स हमने परचेज किया है पाँच हजार का, अब क्या किए, अच्छा गुड्स परचेज पाँच हजार, आपने अकाउंट्स को आइडेंटिफाई किया, उसको समराइज किया, उसको क्लासिफाई किया, उसको जर्नल बन किया, लेजर बनाया, ट्रायल बैलेंस बनाया, ये सारा काम किया, तब जाके क्या निकला, फाइनल आउटपुट आपका फाइनल अकाउंट बना। यानी कि फाइनल अकाउंट ये बताया, अच्छा ये सारे दुनिया जहान के जो इस साल आपने काम किए उससे आपको नेट प्रॉफिट पाँच लाख आया। तो यही जानना काम है मेन उसका, किसका, बिजनेसमैन का, कि भैया हम जो काम कर रहे हैं उससे क्या हमको निकल रहा है। तो सेम ये जो काम रजिस्टर पे हो रहा था अब कंप्यूटर पे होगा, राइट। वही Computerized Accounting System है। देखिए below the differences of manual and computerized accounting system, दोनों में क्या अंतर है आपको ये बताने की कोशिश की जा रही है, राइट। देखिए मैनुअल अकाउंटिंग सिस्टम क्या होता है, in this system identification of financial transaction done manually. अभी तक जो आपने किया आप मैनुअली ही करते थे, by applying the principle of accounting. ये कौन सा प्रिंसिपल था अकाउंटिंग का, debit what comes in, credit what goes out. यही किया आपने, मैनुअली किया, राइट। आपने मैनुअली जर्नल करने के बाद आपने क्या किया, लेजर में पोस्टिंग किया। वो सब देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर में कैसे टैली करता है अपने आप। आप सोचोगे अरे हम तो एक साल जो समय लगा दिए सर, ये तो बेकार ही हो गया। बेकार नहीं हुआ, वो काम आपको थ्योरेटिकल प्रोसेस आपको जानना जरूरी था। आगे चल के आप किसी भी फील्ड में जाओगे Accountancy के, तो कहीं ना कहीं आपको कंप्यूटर बेस्ड एप्लीकेशन मिलेगा ही मिलेगा। जबकि Computerized Accounting क्या कहता है, in this system identification of financial transaction is done manually. हम क्या करते हैं मैनुअली, केवल इसमें हम आइडेंटिफिकेशन करेंगे, यानी कि हम टैली में ही अगर काम करेंगे तो टैली को तो ये बताना पड़ेगा ना कि एक काम तो जर्नल एंट्री बताना पड़ेगा उसको मैनुअली कि देखो ये सेल्स अकाउंट क्रेडिट होगा और कैश अकाउंट डेबिट होगा, right, by applying the principle of Accountancy. तो इसमें भी सेम टू सेम करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या करते हैं, आइडेंटिफिकेशन ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, सारे के सारे ट्रांजेक्शन इसमें करना है मैनुअली, इसमें भी ये काम करना है मैनुअली, लेकिन अब जो काम होगा वो देखिए कमाल का। मैनुअल अकाउंटिंग सिस्टम में the recording of transaction in books of original entry and related calculation as such adding subtraction and totalling are done manually. मतलब जोड़ घटाओ, आप जोड़ घटाओ मैनुअली कर रहे थे कि नहीं कर रहे थे? जोड़ना, घटाना, टोटलिंग करना, ये सारा काम कैसे करोगे आप? मैनुअली करोगे। लेकिन कंप्यूटर में क्या होगा? The recording of transaction that is a strong uh, sorting of data in database is done manually and all other calculation are done by computer. आपको जाके देखोगे सारा का सारा लेजर की बैलेंसिंग करना है, आप अभी अपने यहाँ लेजर में कर रहे हो, अच्छा डेबिट साइड का इतना जोड़, क्रेडिट साइड का इतना जोड़, लेस। कंप्यूटर में क्या होगा? अपने आप उसमें प्रोग्राम लिखा हुआ है, वो अपने आप बैलेंस बता देगा, अच्छा इतना आपका कैश का क्लोजिंग बैलेंस पांच हजार, वो अपने आप कर देगा, राइट। ये बात समझ में आ रहा है? Third, in the system, in this system, किसमें? मैनुअल में क्लासिफिकेशन, पोस्टिंग टू लेजर, ये ध्यान से देखिए, posting to ledger, accounting is done manually is take too much of time, ये सब बहुत ज्यादा टाइम लेता है। जबकि आपका कंप्यूटर में in this system the sorted data are process automatically, automatically process करेगा by the software to the given us ledger accounts. अपने आप वो सारा हम प्रैक्टिस करके दिखाएंगे, या आपको जो वीडियो दिया हुआ है अगर आप तक देखा होगा आपने तो उसमें आपको देखने को मिल रहा होगा। तो सिंपल सा बात है, ऐसा तो है नहीं कि आजकल आप कंप्यूटर लैपटॉप नहीं यूज करते हैं, करते ही है सब लोग आजकल। मोबाइल तो कम से कम यूज कर ही रहे हो, Zoom App पे क्लास कर रहे हो, व्हाट्सअप कर रहे हो, ये सारे जो आपके कंप्यूटर बेस्ड एप्लीकेशंस हैं, वैसे ही जैसे व्हाट्सअप आपको मैसेज भेजने के लिए है, वैसे ही टैली आपको क्या है, अकाउंट्स करने के लिए, राइट। चलिए ये क्या थर्ड नंबर एक क्वेश्चन देखते हैं जिससे आपको पता चलेगा क्या क्या फायदा है इसका। कहता है computerise accounting system is best from accounting system, do you agree? क्या आप एग्री हो? तो ये कहता है कि हम एग्री तो है, क्या क्या एडवांटेजेस है अगर हम बात करें। हाई स्पीड, देखिए जी हाई स्पीड तो होगा, हाई स्पीड से काम होता है कंप्यूटर पे, रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी रहती है, मतलब विश्वसनीयता रहती है। कैसे भाई, आप जोड़ घटाव मैनुअली करोगे तो गलती होने के चांसेस है, कंप्यूटर कभी गलती नहीं करता है। एक्यूरेसी भी रहता है। अपडेटिंग ऑन इंफॉर्मेशन, जो इंफॉर्मेशन अपडेट करोगे वो फटाफट अपडेट होता है कंप्यूटर बेस पे। एफिशिएंसी रहता है, मतलब एफिशिएंसी का मतलब समझते हो ना, एकदम चुस्त दुरुस्त करता है। ये कंप्यूटर कभी नहीं थकता है, वो ऐसा नहीं करोगे कि उसको नींद आ रहा है आज छुट्टी है तो आज नहीं काम करेंगे, उसको कमांड दोगे तो वो करेगा ही, है ना। लीगेबिलिटी है, लीगल लॉ में भी इसको एक्सेप्टेड किया जाता है। लोअर कॉस्ट, कॉस्टिंग भी कम हो जाता है। जब आप कंप्यूटर पे काम करने लगोगे तो ये, ये पोथे रजिस्टर लिखने से आपको छुटकारा मिलेगा।
टाइमली रिपोर्टिंग सबसे बड़ा है कि रिपोर्ट बना रहे हो तो आपको टाइम से रिपोर्टिंग हो जाएगा, फ्लेक्सिबिलिटी रहेगा, स्टोरेज एंड रिट्रीवल, आप डेटा को स्टोर कर सकते हो एक सिंपल पेन ड्राइव में, इतने छोटे से में कितने लोगों का रिकॉर्डिंग कर सकते हो, राइट। सिक्योर भी होता है, आप पासवर्ड लगा के उसको सिक्योर कर सकते हो, उससे सवाल भी पूछ सकते हो, अच्छा कैश बैलेंस में, कैश के लेजर में कितना बैलेंस है, मोहन के यहाँ कितना बाकी है, उसके यहाँ कितना बाकी है, इसके यहाँ कितना बाकी है, मतलब बहुत सारा क्वेरी भी आप कर सकते हो Computerized Accounting System में। तो ये सारे थ्योरी है। अब इसको सारे को हम कराएँगे एक एक करके तो आप खुद ही बोर हो जाओगे। आप इस क्वेश्चंस को पढ़िएगा, मैंने आपको एक बेस दिया कि क्या करना है। तो <clears throat> computer कुछ और नहीं है, कंप्यूटर बना ही है ह्यूमन बीइंग के एफर्ट्स को कम करने के लिए। आप देखो ना, एक और बेहतरीन एग्जाम्पल आपको मिलेगा। आप लोग का जब से जन्म हुआ होगा तब से देखा ही नहीं होगा, लेकिन आज देख के चलिए, अगर कंप्यूटर बैंक में अप्लीकेबल नहीं होता, राइट, कंप्यूटर का यूज अगर बैंकिंग सिस्टम पे नहीं होता तो क्या हुआ होता आजकल? आप पैसे लेके जाते, है ना, वहाँ से क्लर्क आपका रजिस्टर निकालता, रजिस्टर में पोस्टिंग करेगा, फिर आपको पैसे देगा। अभी कंप्यूटर में क्या है, आप यहाँ पे ऑनलाइन बेस पे कर दिया, आप यहाँ पे आपके खाते में कोई पैसा डाला और वो कंप्यूटर में वहाँ पे एंट्री हो रहा है और आपके मोबाइल फोन पे इंस्टेंट मैसेज आ रहा है। आपके मैसेज आता है ना, your account has been credited दस हजार rupees, your account has been debited दस हजार, पांच हजार रुपीज। होता है कि नहीं होता है? सारा क्या है? तो बैंक भी जो एंट्री कर रही है वो किसी न किसी सॉफ्टवेयर में, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में ही एंट्री कर रही है, कर रही है कि नहीं कर रही है? तो प्रैक्टिकल लाइफ में इस चैप्टर को 11th में जोड़ने से पर्पस ही ये था कि प्रैक्टिकल लाइफ में आप जब भी आप मूव ऑन करोगे, कहाँ पे काम कर रहे अकाउंटिंग फील्ड में, तो आपको थोड़ा सा तो नॉलेज होना चाहिए कि हाँ अकाउंटिंग जो है सॉफ्टवेयर केवल हाथ से ही नहीं लिखा जाता है, अकाउंटिंग को कंप्यूटर पे भी लिखा जाता है, है ना। There are multiple software in the market. Tally is most popular software in the market out of these. इन सारे सॉफ्टवेयर में से टैली सॉफ्टवेयर जो है वही सबसे ज्यादा चलन में, इसके पीछे कारण है ये काफी यूजर फ्रेंडली भी है और सबसे बड़ा कारण इसका ये पॉपुलर होने का ये हुआ कि इसके पायरेटेड वर्जन आपको अवेलेबल रहते, राइट। तो अगर हम बात करते हैं तो आपको थोड़ा सा इस थ्योरी चैप्टर को आप पढ़िए, राइट। और थोड़ा सा हम आपको ये दिखा देना चाहते हैं कि अगर आपके पास लैपटॉप है तो आपका और काम बनेगा। आप क्या करिएगा, आपको नया स्क्रीन दिख रहा है, मैं आपको बता रहा हूं जहां से आप एजुकेशनल वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं टैली का, राइट। अगर कंप्यूटर में सेट करना है, क्या करना, आप W W dot Tally software Tally solution dot com पे जाना, राइट। यहाँ पे जाओगे तो आपको एक जो खुलेगा <clears throat> देखिए, ये उसका ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पे सॉफ्टवेयर है। आजकल टैली ईआरपी से भी एडवांस होके आपको टैली प्राइम आ चुका है। लास्ट ईयर तक टैली प्राइम नहीं था, ये वर्जन है एक्स्ट्रा, जैसे व्हाट्सअप आता है ना, व्हाट्सअप वेब आ गया है, व्हाट्सअप का भी न्यू वर्जन आ गया है, वैसे ही टैली का न्यू वर्जन आजकल टैली प्राइम आ गया है, राइट। आपको जो मैंने वीडियो शेयर किया था वो टैली ईआरपी नाइन का था, राइट। तो यहाँ से आप जाओगे तो आराम से आपको एजुकेशनल वर्जन आप अपने कंप्यूटर में लोड कर सकते हैं, राइट। यहाँ पे जाओगे ऑल अदर प्रोडक्ट में यहाँ पे जाओगे, है ना, तो इस सारे के सारे यहाँ पे आप डाउनलोड टैली यहाँ पे देख रहे हो ना, यहाँ पे ये है डाउनलोड टैली वाला जो टैब आ रहा है, यहाँ से आप देख रहे हो, यहाँ पे आप डाउनलोड टैली को यहाँ पे आराम से डाउनलोड कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, आप अपने सिस्टम में डाल सकते हो। तो टैली सॉल्यूशन डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जाना पड़ेगा और यहाँ से डाउनलोड टैली पे क्लिक करके आप टैली प्राइम भी है, इसको भी एजुकेशनल वर्जन है ना, और टैली ईआरपी नाइन भी आपको डिफरेंट यहाँ पे देखिए, do you want to download previous version, तो पहले आप ईआरपी नाइन ही करना, क्योंकि वही ज्यादा आपके बुक्स में भी प्रिंट आउट मिलेगा तो उससे मैच करेगा कलरिंग, अदरवाइज नहीं मैच करेगा, राइट। तो यहाँ पे आप क्या करना, टैली ईआरपी नाइन यहाँ पे सर्च कर लेना, extension for Tally, Tally Prime, Tally Prime, Tally ERP nine, देख रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे टैली ईआरपी नाइन आप इंस्टॉल करके कंप्यूटर में कर सकते हो, जिसके पास लैपटॉप है, क्योंकि बिना प्रैक्टिस किए हुए ये काम मैं बार-बार बोल रहा हूँ आपको, मैं थ्योरी क्लास में करा दूंगा, लेकिन जब तक आप कंप्यूटर बैठ के प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक बात नहीं बनेगा, राइट। ठीक है, तो ये सारा काम आपको करने हैं, राइट। एजुकेशनल वर्जन जिसका पैसा नहीं लगता है, क्योंकि बाई करोगे तो टैली सॉफ्टवेयर का सिंगल यूजर का भी बीस से इक्कीस हजार दाम होता है और मल्टी यूजर का पैंसठ हजार से सत्तर हजार तक दाम है, उतने पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है। टैली जो है एकेडमिक लाइफ के लिए, यानी बच्चों के लिए free of cost educational version आपको डाउनलोड करने के लिए रहता है। उसमें प्रॉब्लम क्या होता है, एजुकेशनल वर्जन में डेट आपका चेंज नहीं होता है, एक ही डेट पे सारा एंट्री होगा, यानी कि आपको करना है तो एक जनवरी में ही सारा एंट्री करना है या एक फरवरी में करना है। अब बिजनेस ट्रांजेक्शन तो पंद्रह फरवरी को भी हो सकता है, तीस फरवरी को भी हो सकता है, तो वो अलाउ नहीं करेगा, उसके लिए आपको परचेज करना पड़ता है, लेकिन सीखने के लिए काफी है। तो जिन लोगों के पास लैपटॉप अवेलेबल है वो कोशिश करिए कि टैली सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर ले, राइट, वहां से प्रैक्टिस हम लोग करेंगे। फिलहाल आज का जो कॉन्सेप्ट था हमारा Computerized Accounting System, तो हमने क्या किया देखा इसमें कि कंप्यूटर पे अकाउंट्स को लिखने के प्रोसेस को ही हम Computerized Accounting बोलते हैं। जितना भी अभी तक नॉलेज हमने गेन किया थ्योरेटिकली, जो अभी रजिस्टर पे हम कर रहे थे, जो एग्जाम में भी हमको देना है, एग्जाम दे के पास होना है, उन सारे प्रोसेस को कंप्यूटर पे ले आके रख देना ही Computerized Accounting है और कुछ नहीं, राइट। तो I think इतना सारे बात आज आपको ठीक है लगा होगा।
कल हम लोग स्टार्ट कर लेंगे। इस चैप्टर को दो चार क्वेश्चन ही है इसमें Computerized Accounting System में, उसको आप एक आज रीड कर लीजिएगा, जो डाउट होगा वो मार्क करके रखिएगा कि सर ये फलाने क्वेश्चन में हमको थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। कल हम लोग टैली वाले स्क्रीन पे हम लोग क्लासेस को हम करेंगे, जो हम कोशिश करेंगे कि जितना हद तक दो चार पाँच लेक्चर में आपको जितना टैली के सॉफ्टवेयर के बारे में जानकारी दिया जा सकता है वो आपको दिया जाए। ठीक है जी, यस और नो? चलिए।